मेरे पहरे देशवासियों भारत में खेती और उससे जुड़ी चीजों के साथ नए आयाम जुड़ रहे हैं। इन सुधारों से न स्रिफ किसानों के अनेक बंदन समातु हुए हैं, बलकि उन्हे नए अतिकार भी मिले हैं, नए अफसर भी मिले हैं। इन अधिकारों ने बहुती कम समय में किसानों की परेशानियों को कम करना शुरू कर दिया है। महराष्ट के धुले जिले के किसान जीतिंद्र भोई जी ने नए कुरुसी कानूनों का इस्तिमाल कैसे किया ये आपको भी जानना चाहिए। जीतिंद्र भोई जी ने मक्के की खेती की थी और सही दामों के लिए उसे व्यापारियों को बेचना तैक किया। किसान से फसल खरिद लो, महिनों महिनों पेमेंट न करो। संभात हम मक्का खरिदने वाले बर्षों से चली आ रही उसी परंपरा को निभा रहे थे। इसी तरह चार महिने तक जीतंद्र जी का पेमेंट नहीं हुआ। इस तिति में उनकी मदद की सितंबर में जो पास हुए हैं, जो नए ख्रिशी कानून बने हैं, वो उनके काम आए। इस कानून में ये तै किया गया है कि फसल खरिदने के तीन दिन में ही किसान को पूरा पेमेंट करना पड़ता है। और अगर पेमेंट नहीं होता है, तो किसान सिकायत दर्ज कर सकता है। कानून में एक और बहुत बड़ी बात है, इस कानून में ये प्रावधान किया गया है कि खेत्र के SDM को एक मेने के भीतर ही किसान की सिकायत का निप्टारा करना होगा, अब जब ऐसे कानून की ताकत हमारे किसान भाई के पास थी, तो उनकी समस्या का समाधान तो होना ही था, उन्होंने सिकायत की और चन्ध ही दिन में उनका बकाया चुका दिया गया, यानि कि कानून की सही और पूरी जानकारी ही जीतेंद्र जी की ताकत बनी, छेत्र कोई भी हो हर तरह के भ्रह्म और अफ़ाओं से दूर सही जानकारी हर व्यक्ति के लिए बहुत बड़ा संबल ह होती है